Hello friends, Union Bank of India. So देखिए दोस्तों, मैंने चार्ट रखा, चार्ट को स्टडी करते हैं। देखिए चार नवंबर को शेयर ने गैप अप मारा था फोर्टी नाइन रुपीज़ सिक्सटी पैसे, उसी पे क्लोज हुआ है। वीकली चार्ट देखें तो दोस्तों वीकली चार्ट में शेयर ने एक हाई बनाया था फिफ्टी वन रुपीज़ का इक्कीस अक्टूबर को, वहाँ से नीचे आया, फिर ऊपर गया, फिर नीचे आया और क्लोजिंग हुई है फोर्टी नाइन रुपीज़ पे। देखिए निफ्टी फ्यूचर पॉजिटिव है, मंडे की मार्केट पॉजिटिव ओपन होने की उम्मीद है। पहला टारगेट होना चाहिए fifty one rupees thirty five पैसे का। कितने का? फिफ्टी वन थर्टी फाइव का। वो लेवल सस्टेन किया, तगड़ी तेजी के लिए आप तैयार रहिएगा। सपोर्ट की बात करते हैं, देखिए फोर्टी सिक्स रुपीज़ ट्वेंटी पैसे का एक सपोर्ट है जो इसने बनाया था एक नवंबर को, राइट। ये लेवल, इस लेवल के नीचे जाना लगभग लगभग इम्पॉसिबल है और ऊपर जाने के चांसेस ज़्यादा हैं। एक शॉर्ट टर्म सपोर्ट आप फोर्टी सेवन, फोर्टी फाइव का मान के चलिएगा, बट वो अगर ब्रेक किया तो फोर्टी सिक्स थर्टी फाइव का बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, इसके नीचे जाना इम्पॉसिबल है। तो ये लेवल्स आप ध्यान रखिएगा।